Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में महाजनपद के बारे में जानेंगे, उनसे जुड़ी प्रमुख बातों के बारे में जानेंगे, इनका विस्तार कहाँ कहाँ हुआ उनके बारे में जानेंगे। सो let us start. Bharat में छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की शुरुआत में ही महाजनपद का उदय हुआ, ऐसा बौद्ध धर्म ग्रंथों में उल्लेख है। महाजनपद का विकास पूर्वी Uttar Pradesh और पश्चिमी bihar में ज़्यादा हुआ है। जहाँ जहाँ भूमि उपजाऊ थी वहाँ कृषि का विकास सरलता से हो गया और वहाँ पर लोहे भी आसानी से मिल गए, जिसके कारण इनके उत्पादन में वृद्धि हुई, जिससे छोटे-छोटे जन का भी विकास हुआ और ये बड़े-बड़े महाजनपद बन गए। ग्रंथों में सोलह विकसित महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास लगभग बाईस अलग-अलग जनपद थे। इन जनपदों का जब सामाजिक आर्थिक रूप से विकास हुआ तब छोटे-छोटे राज्य बड़े-बड़े महाजनपदों के रूप में इनका उदय हुआ। इस समय को दूसरे शहरीकरण युग के रूप में जाना जाता है। अब जानते हैं सोलह महाजनपद के बारे में। पहला अंग, जिसकी राजधानी चंपा थी, अब इसे मुंगेर और भागलपुर के नाम से जाना जाता है। इसका उल्लेख महाभारत और अथर्ववेद में मिलता है। इसे बिंबिसार के शासन के समय magadh साम्राज्य द्वारा कब्जा कर लिया गया था। यह वर्तमान में bihar और पश्चिम बंगाल में स्थित है। दूसरा है magadh, जिसकी राजधानी राजगृह थी। वर्तमान में इसे गया और पटना के नाम से जाना जाता है। इसका उल्लेख भी अथर्ववेद में मिलता है। magadh बाद में जैन धर्म का एक केंद्र बन गया था और पहली बौद्ध परिषद समिति राजगृह में आयोजित की गई थी। तीसरा है kashi, जिसकी राजधानी कसी थी। वर्तमान में इसे banarash या वाराणसी के नाम से जाना जाता है। इस शहर को वरुण और असी नदी के नाम से ही इसका नाम पड़ा है। इस पर कौशल राजा ने शासन किया था। वत्स, जिसकी राजधानी कौशाम्बी थी, वर्तमान में इसे allahabad और प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। वत्स को वामा के नाम से भी जाना जाता है। ये गंगा और यमुना नदी के संगम पर स्थित है। ये शहर आर्थिक गतिविधियों का केंद्र भी रहा है। अगला है कौशल, जिसकी राजधानी श्रावस्ती या कुशावती थी। ये Uttar Pradesh के अवध क्षेत्र में स्थित है। इस क्षेत्र में अयोध्या भी शामिल है, जो रामायण से जुड़ा एक महत्वपूर्ण शहर है। अगला है सूरसेन, इसकी राजधानी mathura थी। यह स्थान कृष्ण पूजा का केंद्र है। यहाँ बुद्ध के अनुयायियों का भी वर्चस्व था। ये शहर यमुना नदी के किनारे स्थित है। अगला है panchal, इसकी राजधानी अहिच्छत्र और काम्पिल्य थी। इसे वर्तमान में बरेली और फर्रुखाबाद के नाम से जाना जाता है और panchal कन्नौज का एक प्रसिद्ध शहर था। अगला है kuru. इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। वर्तमान में ये मेरठ और पूर्वी हरियाणा के नाम से जाना जाता है। इसका उल्लेख महाभारत में मिलता है। अगला है मत्स्य। इसकी राजधानी viratnagar थी। वर्तमान में इसे जयपुर के नाम से जाना जाता है और viratnagar बैराट में स्थित है। इसके संस्थापक विराट राजा थे। अगला है चेदी। इसकी राजधानी सोठीवती थी। वर्तमान में ये बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित है। इसके राजा शिशुपाल थे। अगला है अवंती। इसकी राजधानी उज्जैनी या महिष्मती थी। वर्तमान में इसे मालवा के नाम से जाना जाता है, जो मध्य प्रदेश के आसपास स्थित है। अगला है गांधार। इसकी राजधानी तक्षशिला थी। वर्तमान में ये रावलपिंडी के आसपास स्थित है। अगला है कंबोज। इसकी राजधानी पुंछ थी। वर्तमान में ये राजौरी और हाजरा के आसपास स्थित है, जो कश्मीर में है। अगला है असाका। इसकी राजधानी पोताली थी, जो गोदावरी नदी के तट पर स्थित थी। ये एकमात्र ऐसा महाजनपद था जो bharat के दक्षिण में स्थित था। अगला है WADJI. इसकी राजधानी Vaishali थी। ये वर्तमान में bihar में स्थित है। अगला है मल्ला। इसकी राजधानी Kusinara थी। वर्तमान में ये देवरिया नाम से जाना जाता है, जो uttarprdesh में स्थित है। ये जगह बौद्ध अनुयायियों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ये थी महाजनपद से जुड़ी इम्पोर्टेंट जानकारियाँ। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.